जीतेंगे सारे दावे सारे बावे जीतेंगे पर्दहान मंतरी सबके साथ वारतालाब करके उनके हाल चाल को जाना आएए देखते हैं एक रिपोर्ट और चीजों को समझते हैं सपस्ट भारत माता की जै हिंदुस्तान जिन्दाबाद रेडिमेट स्कूल उनिफर्म के दुनिया में स्रीशंकर स्टोर्स का एक अलगी पहचार है जिहां बहुत रिजनेबल रेट पर सभी तरह की रेडिमेट स्कूल उनिफर्म नेक टाइस, बेल्स, सॉक्स, स्टॉकिंग, स्वेटर, ब्लेजर, जेव्स, टीशर्ट, ट्रैक शू वो केबल मिले यहीं बदाई देता हूँ, एक सुक्रूप हम इतने संकट के बाद भी निकल पाए और मेरे लिए तो बहुत ही खुशी की बात है, मैं शब्दों में वरणन भी नहीं कर सकता हूँ, वरना कुछ भी बुरा हो जाता तो साइद मन को इतनी कैसे समाल पाते कहना कठिन था, तिकि यह केदारनाद बाबा की, बद्रिनाद बवान की उप्रपा रही, कि हम सब सो कुशल आप लोग आए हैं, और सोला सत्रा दिन समय कम नहीं होता है, आप लोग ने बहुत बड़ी हिम्बत दिखाई, बहुत बड़ी हिम्बत दिखाई, और एक दुश्रे का होसला बनाए रखा, ये सब सी बड़ी बात है, क्योंकि ऐसे समय येने रेलवे के डिबे में भी साथ-साथ चलते हैं तो कभी तो तू-तू में में हो जाती है, लेकिन उसके बावजूद भी आपने इस सारा धैरे रखा, मैं लगातार जानकरिया लेते रहता था, मुक्रमंत रिजी से भी लगा माधान तो होता नहीं है, लेकिन मैं सच मुझ में आपके माध्यम से वहाँ जितने भी हमारे स्रमिक साथी निकल करके आए हैं, सब को और उनके परिवार का पुन्य भी काम आया है, ताकि इस संकड की घड़ी से बाहर निकल करके आए हैं, आप कुछ करना चाहेंगे? जी सर, मैं कुछ कहना चाहूंगा सर. भाई के घड़े सा रते थे, सर, किसी को भी कुछ हो तो हम लोगा एक साथ रतेते, कुछ भी प्रोभ्लम होन इसे और पूए दिक्यत नई था. खाना आदा था खाना भी सी. बीलुल के बाट के सर एक जगा हम लोग खाते थे सर. और रात में खाना खाने के बाद में जेतने भी हमारे आजमी थे सबकों में बोलता था हुआ कि चलो एक बार तहलते हैं, मतलब टणल का जो हमारा length है सर धाइ मिटर हो गया सर, ठीक है, किलो मिटर हो गया सर, उसमें हम लोग तहलते थे सर, और morning का जब समय होता था तो हम अपन तो जानी का कोई ऐसा है तीज है नहीं तो अंदर में हम लोग अपना घुंते तरते थे और हम सर सबसे शुक्रिया अदा करेंगे सर उत्राखंड सरकार की सर जिसने हमारे साथ इतना अच्छा वेवार किया सर और हमारे मान्य मुख्र मंत्री धामी साथ हमसे बराबर कॉंटेक और बीके साब इस्थे सर उन्होंने भी हम लोगों को तह दिल से सुक्रिया दा किया और हम लोगों को गले लगाया सर आइस बार तो विके सिंग भी पुरा समय वहां रहे और वे भी बिलकुल डिसिप्लिन जैसे उनकी जो सोल्जेर वाली ट्रेनिंग है नै वो पूरी ट्र तो मॉर्निंग में हम लोग मॉर्निंग वाग करते थे और योगा कुछ करते थे कि आदमी का सेहत बना रहे आपके साथ और कौन है जो बात करेंगे यह साथ है सर जबर सिंग नेगी सर तनल फोर में है सर नमस्ते नमस्कार नमस्कार गबर सिंग जैहिन देखो गबर सिंग मैं मैं तुम्हें तो विशेर सुर्थे बढ़ाई देता हूँ क्योंकि मुझे डेली रिपोर्ट हमारे मुकमंदी जी बताते थे कि आप दोनों ने जो लिडर्शिप दी और जो टीम स्प्रिट दिखाया मुझे तो लगता है शायद कभी किसी उनिवर्सिटी को एक केस्ट्रेडिक ताहर करना पड़ेगा कि गबर सिंग नेगी गाओं का वेक्ति उसमें वो कौन सी लिडर्शिप क्वालिटी है कि इसे संकट के समय में भी पूरी टीम को समाला और आप तो लोकल होने के कारण आप बहुत आसानी से चीज़े समझा भी पा रहे थे तो मैं आपके तरब से सुनना चाहूंगा गबर वानए मुख्यमन्तरी ठूशक भी ठाविश साब हमसे बात बात करते थे हैं और हमारी कमपनी की पूरी कमपनी की टीम लगी भी ती ती्बें एक कमपनी की हम этого कि works प्रवार बनाज सकते रखेंगे लेखेंगे स्टेट गवर्मेंट भी अवची कि जी सब्सक्रसटाइस का थाव रखनागे रहेंगे सर अब मैंने मिनद की सब्सक्रसारइस आप जैसे हमारे देश के परदानिमन कि रहें सर आप जो है जब बाहर से हमारे देश के कंट्री आदर कंट्री से आप लोग खीच के आद इंसान को बचा कि ला सकते हैं तो हम तो अपने घर में थे इसलिए हमें कोई दिक्कत नहीं है यहां पर हमारे भगवान बहुत विश्वास्ता और उनकी किरपा भी हमारे बाश और हमारे सारे दोस्तों की उप जादा और अपने बहुत समाला लेकिन मैं सबसे एक और बात भी कहना चाहूंगा आपको शाज अंदर अंदाज नहीं होगा आपके परिवार के सब लोग बहुत दुखी थे पुरा देश एक सो चालिस करोड देश के लोगों को चिंदा थी और सुबह साम जो भी मिलता था तो मुझे यही पूछता था कि मोदी जी क्या खबर है यह कब निकलेंगे क्या होगा सामन्य नागरिक भी मिले से ही सवाल पहले पूछता था और लेकिन मैंने देखा कि आपके सब परिवार जनों ने सामन्य दुख से मैंने देखा है कि जब भी ऐसे संकर राता है तो परिवार के लोग बहुत ही गुसा करते हैं परिवार के लोग बहुत ही और चिंदा और ब पहले कोई मुसीबत नी पड़ी हो काम करते करते वैसे अंदर कोई थे जिसके कोई अनुभाव काम में आये हो आपके अपके अनुभावावशावावाशावाई वह भी लगाता तब से हमारे साद्य बने में बाहर चीव उन्होंने हमारा बहुत हो अर्चा बलंद किया सर वह यहापे वो तरफ़न प्रुश्में ओफिशर्स थे सर उनको हमारे अंदर को या नहीं से बाहर में थे बाहर हो हमारा अंदरर रहे है और इतनी हिमत है कि मैडिकली तो प्रिम shells कहां से होरा उन मिर्जापुर से है क्लिए में ऒभी वाला हूं ऑइक सर्ट बताइए खिलेश है अब का आपको क्या केहना है कि पकुद करना रखता है कि अन्दर में कोई खाने पिने की कोई तो ना सर तो उन लोगों को सर मैं तहे देश से सुक्रियादा करता हूं कि हम लोग को सर सेफ निकाले और हम लोग जी तरह से निकले हैं सर हम लोग को सबसे ज़्यादा खुशी है सर उससे ज़्यादा भी सर बाहर वालों को खुशी है सर वो लोग भी सर दिन रात मैनत किये हुए अंदर आपको दिन रात का नहीं होगा जब तक वो छेद नहीं हुआ तर्फटत नेनु करते थे लिए बागी सिरुसके बाद कंपनी वालों ने सर वह मुबाइल व्यूदं रगारा हम लोग का प्रवाइड करवा दिए तो सर अच्छा थो ने लगा फिर टाइम वकारा का पदा चल दा था फिर हम लोग रंजन कर ने लगते फिर थे फुरा चीजे भेजना शुरू किया तो मुझे लगा गब हम समाल पाएंगे क्योंकि तब तक मुझे चिंता थी क्योंकि इसमें सबसे बड़ा जब सुरिय का प्रकाफ नहीं मिलता है तो स्थिती बिगेड़ना शुरू हो जाती है आपने से कोई साथी दा उसका भाई तो कह रहा था दो तिन दिन पहले कि बस मैं निकलते उसको घर ले जाओंगा अब मुझे या काम करने रही दे रहा है जी सर वो तो है सर मतलब अब बाई भी है सर वहाँ पे जी सर जी सर नमस्कार सर मैं सोनुकुमार साथ बोल रहा हूं सर सोनुकुमार जी बताईए कहां से हैं आप मैं सर बिहार से हूं सर कहां से बिहार से बिहार में छपराजिला से हुझा बताईए बहुत बहुत धन्यवाद सर यहां के जितने भी लोग है जितने भी यहां पे जितने भी कारेकार्टा है हमारे कंपनी से लेके जितने NDRF, HDRF जो भी है सर हमें हर वक्त हर समय सहायता प्रदान की गई ऐसे हैं कि जब हम ल है जाकिक हम उसे बात कर सके 10 अमररामन हलका रहता था सथ है लेकिन फिर भी भाई यह बहुत चिन्ता का समाई थया आप लोग'T अच्छा आपने आपको समाला यह बहुत पतानी कुछ बुरा हो जाता तो बतानी हम को क्या कर सकते थे यानि अन्दर इतनी चिंता होती थी सबको पूरे देश में चिंता होती थी लेकिंगे आप लोगों ने जो हिम्मत बनाई हैं वो आने वाले दिनों में भी देश के कई नागरीकों को ये प्रेणा देगी को एक संकट के समय हमने ऐसा क्या करना चाहिए ये जरा अंदाद तो आएगा सबको हम लोग एक सात एक परिवार की तरह रहते थे बाकि हमारे सिनियर मेंबर्स थे, कुछ मनरंजन के लिए, कुछ हमलोग के ह drainage फजाई किये झालव मतलब शात रहें कि शुवर की तरह थाइए के भाइक साथ खाना खाए इक साल हर सुप दुग में हम सथ रहें सर जब हमारे धर जब लोगा जान आई हमने इस्वर का धन्यवाद किया बाकि जितने भी लोग वहां पे हैं खासकर हमारे पुशकर सिंग धावी जो हमारे इस उत्राखंड सरगार के मुख्य मंत्री हैं सर उनका तहट दिल से हम सब धन्यवाद करते हैं कि इस मुश्किल की घड़ी में सारे उत्राखंड के लोग सारे देश हमारे साथ खड़ाता सर परीवार के तपस्या भी काम में आयी हैं परमात्मा के आशिरवाद भी काम में आये हैं कि आगे अगर आप घर नअच जाना चाहते हैं कोई बहस्ता कर नहीं है क्योंकि मैं मेडिकल चेक अप पहले चाहता था कि कोई तकलिब नहों लेकिन अब मुझे डॉक्टर ने बताया कि साब बहुत सभी 41 के 41 लोग तबियत उनके अच्छी हैं कोई प्राब्लेम नहीं है तो आगे जैसा ही आपकी टीम चाहेगी वैसी सारी व्यवस्ता है हमारे मुक्यमंत्री जी चिंता कर रहे हैं तो मेरी आप सब को बहुत सुब कामना है और आपके परिवार को भी मेरी तरब से बहुत-बहुत बढ़ाई देना और आप लोग स्फस्त रहें और इसी प्रकार ए लेकिन मैं तो आज वैसे मुझे आज इतना आप लोग इतने दिनों के बारा इतना समय आपका लेना नहीं चाहिए था लेकिन मैं अपने उमंग को रोक नहीं पाए इसलिए मैं सोचा भले थोड़ी रात देर हो गई है लेकिन मैं आप से बात करूं क्योंकि मैं मेडिकल चेक सबसर आए और मैं कल तक इंतिजार नहीं कर सकता था तो मैंने सुच 확실히 करो रात के बात करना आपके जो नारे हैं ने देश सुनकर के आज बहुत ही प्रभावित हो जाएगा बहुत बहुत सुक्वावड़ा है थैंक यो